Good morning students. Today we will study about the sources of history. Sources. Information about any period is available from two main sources. किसी भी पीरियड, यानी वो एंशिएंट पीरियड हो या मिडिवल पीरियड हो या फिर मॉडर्न पीरियड हो, उस पीरियड के बारे में जो इंफॉर्मेशन है वो कहाँ से अवेलेबल होती है? दो सोर्सेज से। उसके लिए दो सोर्सेज हैं, है ना। Information about any period is available from two main sources, archaeological sources and literary sources. For the medieval period there is an abundance of both these sources. Medieval period के बारे में जानकार जानने के लिए इन दोनों तरह के सोर्सेज अबेंडेंस में अवेलेबल हैं। अबेंडेंस मतलब प्रचुर मात्रा में, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में मौजूद हैं। अगर मिडिवल पीरियड के बारे में हम जानकारी चाहते हैं तो इसके लिए दोनों तरह के सोर्सेज अबेंडेंस में मौजूद हैं। The monuments constructed during this period still stand as witness and the book written during this period are available to us in readable condition. जो मोन्यूमेंट्स इस पीरियड में बनाए गए थे, the monuments constructed during this period, इस पीरियड में बनाए गए जो भी मोन्यूमेंट्स थे, स्टिल स्टैंड, वो आज भी स्टैंड हैं, एज विटनेस, साक्षी के रूप में, गवाह के रूप में, सबूत के रूप में, है ना। And the books written during this period, और इस पीरियड में जो भी किताबें लिखी गई थी वो भी अवेलेबल है इन रीडेबल कंडीशन, और वो इस कंडीशन में है कि हम उन्हें अभी भी पढ़ सकते हैं। This is the reason why we know more about this period, और यही वजह है कि हम इस पीरियड के बारे में जो है ज़्यादा जान सकते हैं than about the ancient period. जितनी जानकारी हमें एंशिएंट पीरियड के बारे में है उससे अधिक जानकारी मेडिएवल पीरियड के बारे में अवेलेबल है, क्योंकि इसके लिए दोनों तरह के सोर्सेज, आर्कियोलॉजिकल और फिर लिटरेरी, दोनों सोर्सेज अबेंडेंस में अवेलेबल हैं। चलिए अब एक एक करके हम दोनों सोर्सेज की बात करते हैं। तो सबसे पहले है students archaeological sources. Archaeological sources में क्या होता है? Temples, mosques, forts, palaces, tombs, coins, tools, utensils, inscriptions. Inscriptions क्या होता है? आपने पिछले क्लास में ही पढ़ा होगा। Inscription are text carved और इंग्रेव्ड ऑन अ सरफेस। किसी भी सरफेस पे जो टेक्स्ट कार्व्ड होता है या जो खुदाई करके जो टेक्स्ट लिखे होते हैं ना किसी सरफेस पे, किसी पिलर पे या फिर किसी स्टोन पे, तो उसे हम इंस्क्रिप्शन बोलते हैं, है ना।
Weapons, ornaments and paintings are the major archaeological sources for any period. ये सब जितने भी हमने नाम लिए अभी, temple, mosques, fort, palaces etcetera, ये सभी क्या है? ये सब आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हैं। They give us an idea of the social, art, political and economic history of the time. इन चीज़ों से हम उस टाइम के सोशल, आर्ट, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक हिस्ट्री को जान सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे मोन्यूमेंट्स की। Temples, mosques, forts and palaces were built by various king during their time. बहुत सारे टेम्पल्स हैं, मॉस्क्यूज हैं, फोर्ट्स हैं, पैलेसेस हैं, वो उस समय के राजा के द्वारा बनाए गए। जो राजा उस समय शासन करते थे उन राजाओं ने कई सारे टेम्पल्स, मॉस्क्यूज, फोर्ट्स ये सब बनवाए, है ना। These monuments tell us about the engineering skills of the architects and the brilliance of the artist of those time. तो उन मोनूमेंट्स को देख करके हम उस समय के इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग स्किल को जान सकते हैं। उस समय के जो आर्किटेक्ट्स थे उनकी इंजीनियरिंग स्किल्स क्या थी, उन, उस समय के जो आर्टिस्ट थे उनकी ब्रिलियंस क्या थी, वो हम लोग मॉडल के रूप में, नमूना के रूप में आज भी हम लोग देख सकते हैं। The kind of effort which went to conceiving such projects and the success of revenue collection to complete such massive project is also revealed. उस समय ये जो बनाने के लिए जो एफर्ट लगाया गया, मतलब इतने बड़े-बड़े टेम्पल्स या मॉस्क्यूज को बनाने के लिए जो प्रोजेक्ट थे, तो उसमें जो खर्च हुआ, तो खर्च के आधार पर हम लोग ये पता लगा सकते हैं कि उस समय की जो, उस समय के जो राजा थे, ये उनके टाइम में रेवेन्यू कलेक्शन कैसा था। रेवेन्यू कलेक्शन के बारे में भी हम लोग पता लगा सकते हैं। The inscription on the walls give us an idea about the life of the people. उसके बाद जो इंस्क्रिप्शन है ना दीवारों पे, उससे हमें उस समय के लोगों के लाइफ के बारे में भी आइडिया मिल सकता है। कुछ फैक्ट्स यहाँ पे हैं। Rulers of South India encourage temple building. South India के रूलर्स ने टेम्पल बिल्डिंग को इनकरेज किया। Temples are rich source of religious and cultural history. जो टेम्पल्स होते थे वो, अ, उस समय के रिलीजियस और कल्चरल, अ, हिस्ट्री के बारे में बताने के लिए काफ़ी रिच सोर्स है। मतलब टेम्पल काफ़ी अच्छा सोर्स है कि उस समय का रिलीजियस और कल्चरल लाइफ कैसा था, ठीक है। The archaeological survey of India excavates buried sites. जो इंडिया की आर्कियोलॉजिकल सर्वे, सर्वे है, archaeological survey of India excavates buried sites, उन्होंने कई सारे जो, अ, साइट्स की खुदाई की है ना, और इन मोनूमेंट्स को जो है, इन जो जो भी मोनूमेंट्स वहाँ पे खुदाई से जो मोनूमेंट्स मिले उनको प्रिजर्व किया गया है, ताकि हम उस पीरियड के बारे में उस मोनूमेंट्स का स्टडी करके जान सकें। नेक्स्ट है, नेक्स्ट आर्कियोलॉजिकल सोर्स क्या है? Painting and sculpture. Paintings tell us about the customs, food, food habits and dressing style of that period. उस समय की जो पेंटिंग्स है, उस पेंटिंग्स को देख करके हम उस समय के लोगों के कस्टम्स, फूड हैबिट्स, वो क्या खाते थे, उनका ड्रेसिंग स्टाइल क्या था, ये सब हम देख के उस पेंटिंग को देख करके जान सकते हैं। Various schools of painting flourish during this period. इस पीरियड में कई सारे स्कूल्स भी थे, है ना, schools of painting. Medieval painting feature various mythological tales. एक वर्ड आया यहाँ पे स्टूडेंट्स, माइथोलॉजिकल। माइथोलॉजिकल जो होता है ना, वो एंशियंट लीजेंड से कनेक्टेड होता है, मतलब इसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं पौराणिक, ठीक है। तो mythological means, mythological means connected with ancient legends. Mythological tales, palace, palace scenes and forest life. Medieval period की जो पेंटिंग्स होती थी उसमें कई सारे माइथोलॉजिकल टेल्स होते थे। कुछ पेंटिंग्स जो है पैलेस सीन पे बनाई होती थी, कुछ पेंटिंग्स जो है फॉरेस्ट लाइफ को शो करती थी। The sculptures were mostly made of stone. जो स्कल्पचर्स बनाए जाते थे, स्कल्पचर्स मीन्स मूर्तियाँ, तो उसमें जो मूर्तियाँ बनाई जाती थी वो मोस्टली बनी होती थी किस चीज़ की? स्टोन की, ब्रॉन्ज और वुड। स्टोन की यानी पत्थर की, या फिर कांसे की, या फिर लकड़ी की। The perfection of stone cutter and sculptures was amazing. उस समय की जो स्टोन कटर थे, जो पत्थर काट करके जो मूर्तियाँ बनाती थी, उसकी जो परफेक्शन थी वो अमेजिंग थी। मतलब काफ़ी परफेक्शन के साथ जो है मूर्तियाँ बनाई जाती थी, काफ़ी खूबसूरत मूर्तियाँ होती थी। Figures of kings, queens, gods and goddesses are depicted in this sculpture. ज़्यादातर मूर्तियाँ राजा की, राजाओं की या फिर रानियों की या देवी देवताओं की बनाई जाती थी। Next archaeological sources students, inscriptions. The inscriptions were used to record royal proclamation. Proclamation means होता है घोषणा। तो जो भी रॉयल प्रोक्लेमेशन होती थी, मतलब शाही घोषणा होती थी, ठीक है, उनको इंस्क्रिप्शन यानी पत्थर पे खोद कर लिखवा दिया। अभी अगर देश की जो सरकार है, गवर्नमेंट है, अगर वो चाहती है किस तरह की घोषणा करना, तो आज तो मीडिया काफ़ी है, है ना, टेलीविज़न पे या फिर न्यूज़ में जो वो घोषणाएँ कर दी जाती। अभी जैसे नरेंद्र मोदी को लॉकडाउन बढ़ाना था तो वो टीवी पे लाइव आ गए और उनने ये घोषणा कर दी, बट पहले तो ऐसा नहीं था, है ना। तो मेडिवल पीरियड में जो राजा होते थे या जो उनको जो घोषणाएँ करनी होती थी तो वो घोषणा कैसे करते थे? मीडिया तो थी नहीं और न ही प्रिंट थी, तो उसके लिए इंस्क्रिप्शन होते थे, यानी जो घोषणा राजा को करनी होती थी उन्हें वो पत्थर पे खोद कर लिखवा देते थे। कोई भी रिलीजियस इंस्ट्रक्शन होता था या फिर gift made of made to temple, villages etcetera. Some inscriptions also describe the achievements of the kings. कुछ इंस्क्रिप्शन जो होते थे वो राजा के उपलब्धियों को दर्शाते थे। Some inscriptions provide a list of the various kings of a dynasty. कुछ इंस्क्रिप्शंस होते थे जिसमें किसी डायनेस्टी के सभी राजाओं के नाम उसमें लिखे होते थे। The inscriptions tell us about the social, political and economic condition of the period. यानी जो इंस्क्रिप्शंस होते थे वो उस समय के सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक कंडीशन को शो करते थे। फैक्ट यहाँ पे है, the inscriptions of various kings of a dynasty is known as genealogical list. अगर कोई इंस्क्रिप्शन में किसी डायनेस्टी के सभी राजाओं के नाम लिखे हैं तो उन्हें उस इंस्क्रिप्शंस को हम लोग जीनियोलॉजिकल लिस्ट कहते थे, कहते हैं। और द स्टडी ऑफ इंस्क्रिप्शंस और epigraphs is called epigraphy. Inscriptions की जो स्टडी है उसे इपीग्राफी कहते हैं, यानी वो the study of inscriptions is called epigraphy. Next archaeological source है स्टूडेंट्स। इस चैप्टर में हम लोग सारे आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज के बारे में पढ़ लेंगे और नेक्स्ट डे लिटरेरी सोर्सेज के बारे में पढ़ेंगे। तो नेक्स्ट आर्कियोलॉजिकल सोर्स है coins. Old coins have great historical value. जो भी ओल्ड कॉइन्स हैं, जो पुरानी सिक्के हैं, उनका काफ़ी ऐतिहासिक मूल्य होता है, वैल्यू होती है। Plenty of coins of the medieval period have been found. काफ़ी सारे जो मिडिवल पीरियड के कॉइन्स थे वो पाए गए हैं। मिडिवल पीरियड के काफ़ी सारे कॉइन्स पाए गए हैं। The Mughals, the Cholas, the sultans of Delhi and the regional rulers issued many coins which were unique to their kingdom. जितने भी मुगल्स थे, चोल राजा जो थे, दिल्ली के जो सुल्तान थे, या फिर कोई भी रीजनल रूलर्स ने बहुत सारे कॉइन्स इशू किए हुए थे। The writings on this coins mostly had the name of the ruler. Mostly in coins पे उस राजा का नाम होता था and the date of its issue, और इन उस कॉइन का इश्यू डेट उस पर लिखा होता था। मतलब जो भी मुगल रूलर थे या फिर चोल रूलर थे या दिल्ली के सुल्तान थे या फिर कोई भी रीजनल रूलर थे, उन्होंने काफ़ी सारे कॉइन इशू किए थे।
और वो हर, हर का कॉइन यूनिक होता था, मतलब हर राजा अपने हिसाब से अलग तरह का कॉइन इश्यू करता था और उस कॉइन पे मोस्टली उस रूलर का नेम और इश्यू डेट जो है लिखा हुआ होता था। Some coins even had the emblem of the dynasty. कुछ कॉइन्स पे पर उस डायनेस्टी का एम्बलेम होता था जिस डायनेस्टी का किंग उसको, उसको इश्यू किया था। On, uh, these markings may make it easier to identify the period during the, uh, during which that ruler of, uh, his dynasty ruled the region. तो उस कॉइन को देख करके हम लोग पता लगा सकते हैं कि ये कॉइन किस रूलर के टाइम का है और कितना पुराना है। Sometimes the coin of a kingdom are discovered in many places. कभी-कभी जो है किसी किंगडम के का जो कॉइन है वो कई जगहों से पाया गया है, far from one another. This indicate that this places were either a part of the kingdom और हैड ट्रेड लिंक विद देम। अगर मान लिया कि आपका मुगल रूलर है और उसका कॉइन कहीं दूसरे जगह पे पाया गया, तो it means उस रूलर का या तो उस जगह पे अधिकार होगा जहाँ पे वो कॉइन पाया गया, या फिर ट्रेड लिंक होगा। ये आइडिया जो है निकलकर सामने आता है। मतलब अगर किसी किंगडम का जो कॉइन है वो किसी दूसरी जगह पे पाया गया तो कहीं ना कहीं उसका रिलेशन डेफिनेटली उस जगह से होगा, है ना। कुछ फैक्ट है यहाँ पे students. The science pertaining to the systematic collection and study of coins is called numismatics. Coins को कलेक्शन करना और उसको स्टडी करना, ठीक है, करने का जो साइंस है उसे न्यूमिस्मैटिक्स कहते हैं। Those who study them, और वो लोग जो इसकी स्टडी करते, करते हैं उसे न्यूमिस्मैटिस्ट्स कहते हैं। A book on coins, coins पे एक बुक भी लिखी गई है जिसका नाम है द्रव्या परीक्षा, यानी कि an examination of coins was written during the reign of Alauddin Khilji. Alauddin Khilji का ये पीरियड है nineteen twenty, twelve, twelve hundred ninety six to thirteen hundred sixteen. It list the coins minted during the reign. तो हम लोग ये आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज के बारे में आज पढ़ रहे थे। ये सब हिस्ट्री के आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हैं, है ना। और इन सोर्सेज के द्वारा हम मिडिवल पीरियड के बारे में या किसी भी पीरियड के बारे में जान सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट डे स्टूडेंट्स हम लोग लिटरेरी सोर्सेज के बारे में पढ़ेंगे और I think कल हम लोग का ये चैप्टर ओवर हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, मैं चाहूँगा कि आप लोग जल्द से जल्द बुक खरीद लीजिए, है ना, ताकि आपको पढ़ने में सुविधा हो। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बाय।